एपिसोड वन के स्टार्टिंग में कुछ बच्चे आपस में बात कर रहे रहते हैं और वो बोल रहे थे, यातारू चैन आज तो तुम्हारे घर पर टोक्यो से एक गेस्ट आने वाला है, क्या वो तुम्हें अपने साथ लेकर जाएगा? यातारू बोलता है, लेकिन आखिरकार तुम लोग क्यों पूछ रहे हो? वो बच्चे बोलते हैं, क्योंकि तुम बहुत ज्यादा स्मार्ट हो, तुम्हारी फैमिली काफी ज्यादा रिच है, तुम्हें तो इस छोटे गाँव के बजाय टोक्यो में होना चाहिए। हे यातारू, क्या तुम भी उस गेस्ट से हमें मिलवाओगे? यातारू बोलता है, ठीक है, लेकिन तुम लोग उसको परेशान मत करना। वो लोग तो खुश रहते हैं, लेकिन तभी उन सभी की नजर एक और एक बच्चे पर जाता है जो कि खेत में काम कर रहा था और वो बोलते हैं, दोरोटाबो आज तुम घर पर मत आना वरना हमारा गेस्ट तुम्हारे शरीर के बदबू से भाग जाएगा। और ये होता है हमारा मेन कैरेक्टर और इसके पास कोई भी इमोशन नहीं है। जवाब में वो बोलता है, ठीक है मैं समझ गया। देन अगले सीन में हम वही गेस्ट को देख पाते हैं जो कि टोक्यो से वहाँ पर आते वक्त उसका गाड़ी का टायर तो पंक्चर हो जाता है, जिस वजह से वो बहुत ही ज्यादा परेशान होकर रास्ते पर ही बैठा हुआ था क्योंकि वो इस जगह पर अपने क्लाइंट से मिलने के लिए आया था। लेकिन किस्मत के चलते उसका क्लाइंट तो उसको रास्ते में ही मिल जाता है। फिर उसका क्लाइंट उसको लिफ्ट देती है और साथ में ये भी बताने लगती है कि आखिरकार उन्होंने उनको यहाँ पर क्यों बुलाया है। वो बताती है कि उनके विलेज में कुछ दिनों से क्या चल रहा है कि उनके विलेज में सभी जानवर धीरे धीरे करके ज़ॉम्बी में बदल रहे हैं और ज़ॉम्बी या डीमन है ये तो उनको भी नहीं पता, और ये डीमन या मॉन्स्टर जो भी बोल लो ये इंसानों को मारते जा रहा है, जिस वजह से हमारे गांव के लोग बहुत ही ज्यादा डर रहे हैं और उनके बीच में तो एक खौफ पैदा हो गया है। और हाँ, मैंने तुमको जो भी बताया है ये सभी घटना किसी भी बच्चे के सामने मत करना वरना और उन लोगों के बीच में भी खौफ पैदा हो जाएगा और वो लोग तो डर के मारे स्कूल जाना भी बंद कर देंगे। जिसमें वो बंदा बोलता है, तुम चिंता मत करो क्योंकि मैं हूँ एक डिटेक्टिव और मैं इस केस को जल्दी सुलझा दूंगा। और इस बंदे का नाम है इनुगामी सैन। अब अगले ही पल वो दोनों तो अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाते हैं। वहीं पर इनुगामी सैन तो चाय पी रहे थे और आराम कर रहे थे और बस आसपास टहल रहे थे, लेकिन तभी उसका नजर तो दोरोदाबो पर जाकर आ गिरता है। फिर वो दोरोदाबो को देखकर बोलता है, हे लड़के कैसे हो? लेकिन दोरोदाबो तो उसको वेलकम करके फिर से अपने काम में लग जाता है। और ये देखने के बाद तो इनुगामी सैन दोरोदाबो के बारे में उस लेडी से पूछने लगते हैं और बोलते हैं, आखिरकार ये बच्चा स्कूल क्यों नहीं जाता, लगता है ये बहुत ज्यादा मेहनती काम करता है। ये सुनने के बाद तो वो लेडी ज्यादा खुश नहीं होती। देन अगले सीन में इनुगामी सैन आराम से नहा रहे थे, लेकिन तभी वहाँ पर यातारू आ जाता है और बोलता है, क्या मैं आपका पीठ को घस दूं? इनुगामी सैन भी हाँ बोल देते हैं, जिसके बाद तो यातारू इनुगामी सैन के पीठ को घसने लगता है। और तभी इनुगामी सैन तो यातारू से दोरोताबो के बारे में पूछता है। ये सुनने के बाद तो यातारू दोरोताबो को बेइज्जती करता है और बोलता है, आप उस गंदी नाली के कीड़े के बारे में क्यों पूछ रहे हो? इनुगामी बोलता है, आखिरकार उसका नाम दोरोताबो क्यों है?
यातारू बोलता है, असल में तो दोरोताबो उसका निकनेम है, उसके शरीर से 24 घंटे बदबू आती रहती है, वो काफी ज्यादा गंदा है और उसके पास कोई भी इमोशन भी नहीं है, इस वजह से हम लोग उसको चिढ़ाने के लिए दोरोताबो बोलते हैं। इसके बाद जब इनोगामी सैन सोने के लिए जाने लगते हैं तभी वो वही लेडी से बोलता है, क्या मैं अपने केयर के लिए दोरोताबो को रख सकता हूँ? ये सुनकर तो वो लेडी ज्यादा खुश नहीं होती। अब नेक्स्ट दिन वो लेडी दोरोताबो को नए कपड़े देती है और बोलती है, अच्छी तरीके से नहाकर अपने शरीर से बदबू को दूर कर लेना और फिर एक कपड़े पहन कर ही हमारे गेस्ट के पास जाना। और ये सब कुछ बोलते हुए तो वो बिल्कुल भी खुश नहीं थी। इसके बाद जो दोरोताबो है वो तो बहुत ही ठंड में ही ठंडे पानी से ही नहाने लगता है, लेकिन वो तो कुछ फील ही नहीं कर पाता। और आखिरकार दोरोताबो क्यों फील नहीं कर पाता, उसके पास इमोशन क्यों नहीं है, उसका बैक स्टोरी क्यों है, ये तो हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद तो दोरोताबो एकदम रेडी फेडी होकर इनुगामी सैन को खाना देता है और फिर बाय बोलकर वहाँ से जाने ही वाला होता है, लेकिन इनुगामी सैन उसके हाथ को रोककर बोलता है, रुको जरा, मैं यहाँ पर कुछ काम से आया हूँ, ये लो मेरा इंट्रोडक्शन कार्ड। दोरोताबो बोलता है, मुझे पता है कि आप किस काम से आए हो। ये सुनकर तो इनुगामी शॉक्ड हो जाता है और बोलता है, आखिरकार ये तुम्हें कैसे पता, क्योंकि उस लेडी ने तो इन सब चीजों के बारे में कोई भी बच्चे को नहीं बताया। ये सुनने के बाद दोरोताबो बताने लगता है कि आखिरकार उसको इस बारे में कैसे पता, जिस भी दिन वो डीमन या मॉन्स्टर का अटैक शुरू होता है और उस वजह से कोई भी अगर मरता है, चाहे वो इंसान हो या कोई भी जानवर, उसके शरीर को दोरोताबो ही मिट्टी में दफन करता है। ये सुनने के बाद इनुगामी सन काफी ज्यादा हैरान होकर बोलते हैं, लगता है तुमने इस मेरे केस को काफी ज्यादा हद तक संभाल पाओगे, क्या तुम मेरी इस केस में मदद करोगे? जिसमें दोरोताबो पहले तो हिचकिचा रहा था, लेकिन बाद में वो मान जाता है और साथ ही साथ दोरोताबो एक बहुत ही बड़ा खुलासा करता है कि हमेशा ये डीमन या मॉन्स्टर जो भी अटैक होता है ये न्यू मून के दिन होते हैं। ये सुनकर जो इनुगामी है वो काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं और बोलते हैं, शुक्रिया दोरोताबो, तुमने मेरी बहुत हेल्प किया। और फिर इनुगामी अपने फोन को देखता है और बोलता है, नेक्स्ट न्यू मून तो और पाँच दिन बाद है। इसके बाद जो इनुगामी था वो तो दोरोताबो के साथ काफी ज्यादा घुल मिल गया था और वो दोरोताबो के हर एक काम में मदद भी कर रहा था। ये देखकर वो लेडी भी काफी ज्यादा हैरान थी। यातारू के सभी दोस्त भी काफी ज्यादा शौक थे, लेकिन जो यातारू था वो तो अंदर ही अंदर दोरोताबो के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा था। इसके बाद तो ऐसे करते करते दिन बीतते जाते हैं और दोरोताबो और इनुगामी बहुत ही ज्यादा अच्छी तरीके से घुल मिल जाते हैं। लेकिन तभी अचानक से ऐसे ही काम करने के वक्त इनुगामी पूछता है, दोरोताबो मैं तुम्हारे गले पर ये बहुत दिनों से देख रहा हूँ, आखिरकार वो चीज क्या है? दोरोताबो बोलता है, लोग बोलते हैं कि ये मेरे बचपन से ही था, लगता है ये मेरे पेरेंट्स को बिलोंग करता है। इनुगामी बोलता है, क्या मैं उस लॉकेट को एक बार देख सकता हूँ? दोरोताबो हाँ बोलता है और फिर इनुगामी तो उस लॉकेट को देखने लग जाता है और वो तो वो देखकर काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और बोलता है, मुझे पता था इस तरह के पत्थर को लाइमस्टोन बोला जाता है और ऐसा पत्थर कुछ खास समय में ही मिल सकता है और एक काफी ज्यादा प्रीशियस स्टोन है, इससे पता चलता है मतलब कि तुम्हें घर से फेंका नहीं गया था। ये सुनने के बाद तो दोरोताबो का कोई रिएक्शन नहीं होता, लेकिन उसको देखकर ऐसा लगता है कि उसके दिल में छोटी सी होप की एक दिया जल चुका है।
और तभी इनोगामी बोलता है, क्या तुम अपने पेरेंट्स से मिलना चाहते हो? अगर वो जिंदा है तो मैं उनको ढूंढ लूंगा, तुम चिंता मत करना। आफ्टर ऑल मैं तो एक डिटेक्टिव हूँ। दोरोताबो बोलता है, मैंने इस बारे में कभी भी नहीं सोचा था, लेकिन लगता है मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। और अब अगले ही पल वो दिन आ जाता है, द न्यू मून का दिन, जहाँ पर एक जगह पर दोरोताबो इनुगामी के लिए वेट कर रहा था, लेकिन वहाँ पर तो यातारू आता है और तो काफी ज्यादा गुस्से में था और वो दोरोताबो के कॉलर को पकड़कर बोलता है, आखिरकार तुमने ऐसा क्यों किया? मुझे टोक्यो में जाना था लेकिन तुमने सब कुछ घर पर कर दिया। तुमने आखिरकार अपने आप को क्या सोच कर रखा है? भूलो मत कि तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें फेंक दिया था और तब से तुम हमारे पास रह रहे हो। मैं तुम्हें खत्म कर देता अगर तुम मेरे कजिन ना होते। दोरोताबो बोलता है, मेरे पेरेंट्स ने मुझे नहीं फेंका था। ये सुनकर यातारू और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और बोलता है, तुम मेरे ऊपर बात कर रहे हो, तुम्हारा हिम्मत तो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। सभी मुसीबत की जड़ तुम्हारा ये लॉकेट है, अब ये मुझे दे दो। और फिर वो उस लॉकेट को दोरोताबो के गले से निकाल देता है, जिस वजह से दोरोताबो तो उसको गुस्सा मारकर सीधा पीछे फेंक देता है, जिस वजह से यातारू और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और बोलता है, आखिरकार तुमने यह क्या किया? लेकिन तभी वो दोरोताबो को कुछ ऐसा देखता है जो देखकर वो बहुत ही ज्यादा डर जाता है। दोरोताबो तो धीरे धीरे डीमन में बदल रहा था और बोल रहा था, मुझे वो लॉकेट दे दो, मुझे वो लॉकेट दे दो। यातारू तो ये देखकर डर के मारे वहां से भाग ही जाता है। वहीं पर दोरोताबो को तो काफी ज्यादा दिक्कतें आ रहा था, लेकिन वो जैसे तैसे करके अपने लॉकेट को पकड़ता है, जिस वजह से वो तुरंत फिर से पहले जैसा नॉर्मल हो जाता है। इस घटना के कुछ समय बाद वहाँ पर इनुगामी सैन आ जाते हैं और दोरोतामो इनुगामी सैन को कहता है कि मैं ही आपका कल्प्रिट हूँ, असल में मैं ही एक डीमन हूँ। जिसमें इनुगामी सैन कहता है कि मुझे ये बात बहुत ही पहले से पता है, असल में तुम एक किमोनो हो जो कि एक इंसान और डीमन का बच्चा है, लेकिन इस विलेज में पिछले समय से जो भी कुछ हो रहा था उसका कल्प्रिट तुम नहीं हो और तुम डरो मत क्योंकि मैं भी एक ह्यूमन नहीं हूँ। और फिर वो अपने हाथ से एक गन बनाता है और बोलता है, मैं हूँ एक बाकेडान की और तुम्हारे गले में जो लॉकेट है यही है तुम्हारा एक रास्ता जो कि तुम्हें डीमन होने से रोकता है। तभी दोरोताबो बोलता है, यातारू अभी भागकर जंगल में गया है, जल्दी से उसके पास चलो। दूसरी तरफ यातारू तो डर के मारे भाग रहा था और अपने आप से ही बोल रहा था, जब मैं छोटा था तब मैंने एक बार गलती से दोरोताबो को मार दिया था, लेकिन तब उसके सर से खून के बजाय सफेद सफेद कुछ चीज निकला था। मैं डर के मारे वहाँ से भाग गया था, लेकिन कुछ समय बाद दोरोताबो बिल्कुल ठीक होकर वापस आ गया था। क्या मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा? और वो बहुत ज्यादा डर रहा था, लेकिन तभी उसके ऊपर एक डॉग डीमन तो अटैक कर देता है। यातारू जैसे तैसे करके बचता है, लेकिन वहाँ पर तो और भी डीमंस आने लगते हैं। यातारू के ऊपर वो डीमन अटैक करने वाले ही थे, लेकिन तभी दूर से इनुगामी सैन उसको शूट करके मार देता है। वहीं पर जो यातारू था वो तो डर के मारे बेहोश हो गया था। वहीं पर इनुगामी बोल रहा था, दोरोताबो ये सभी गोल से इनके शरीर से इनके सर को जब तक अलग नहीं करा जाएगा ये नहीं मरेंगे। जो सुनने के बाद तो दोरोताबो बस एक ही अटैक से उस डीमन का गला ही कर देता है। लेकिन तभी उनकी नजर तो एक बहुत ही बड़े डियर गोल की तरफ जाता है। इनुगामी सन तो उसको शूट करना शुरू कर देते हैं, लेकिन वो डियर इतना ज्यादा फास्ट होता है कि वो तो हर एक गोली से डॉज करके बचता है। लेकिन तभी वहाँ पर दोरोताबो आ जाता है और वो तो एक ही मुक्के से उस डियर का गला ही काट देता है, जिस वजह से वो वहीं पर ही मर जाता है। और ये देखकर तो इनुगामी सन काफी ज्यादा शॉक्ड होते हैं और बोलते हैं तुम तो काफी ज्यादा अमेजिंग हो दोरोताबो। और इस घटना के बाद दोरोताबो इनुगामी सन को बताने लगता है यातारू को मेरे असली आइडेंटिटी के बारे में पता चल गया और इसके बाद तो सभी मुझे कल्प्रिट समझेंगे कि मैंने ही सभी को इन्फेक्टेड किया है और मैंने ही अभी तक सभी को मार रहा था। ये सुनकर इनुगामी बोलता है तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो, क्योंकि मुझे भी यहाँ पर तुम्हें ही मारने के लिए बुलाया गया था। और इनुगामी ये भी बताने लगते हैं मेरे क्लाइंट को पहले से ही पता था कि तुम असल में क्या चीज हो, उसने इस बारे में किसी को भी नहीं बताया था। लेकिन कुछ दिनों से विलेज में जो चल रहा था जिस वजह से उसने अपना माइंड बना लिया था कि वो अब तुम्हें मार देगी। लेकिन इन सब चीजों के पीछे असली कल्प्रिट तो वो डियर था, मगर इस बात पर वो लेडी बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी। ये सब सुनकर दोरोताबो बोलता है ठीक है तो आप मुझे मार दीजिए। इनुगामी बोलता है लेकिन आखिरी बार तुम अपना असली नाम मुझे बताओ। दोरोताबो बोलता है मेरा नाम कबाने है। इनुगामी बोलता है तो फिर क्या तुम अपने पेरेंट्स से दोबारा मिलना चाहते हो? कबाने बोलता है नहीं मुझे मार दीजिए। और फिर इनुगामी उसको शूट करके मार देता है। देन अगले सीन में इनुगामी यातारो को उस लेडी को सौंप देता है और बोलता है आपका बच्चा बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो सिर्फ बेहोश है और आपके कहने पर मैंने दोरोताबो को भी मार दिया है। ये देखकर उस लेडी को बुरा तो लग रहा था, लेकिन वो अंदर ही अंदर काफी ज्यादा रिलीफ फील कर रही थी और वो काफी ज्यादा रो रही थी। वहीं पर इनुगामी बोल रहा था आप चिंता मत करिए, मैं इसके बॉडी को भी ठिकाना लगा दूंगा। अब अगले सीन में दोरोताबो को तो आँख खुलता है और वो तो इनुगामी के कार में होता है और उसको उठता देखकर इनुगामी उसको खाने के लिए कुछ देता है। कबाने तो काफी ज्यादा कंफ्यूज था और बोलता है मुझे तो मर जाना चाहिए था, जिसमें इनुगामी हंसकर बोलता है मैंने तुमको पहले ही बताया कि जो गोल्स होते हैं वो जल्दी मरते नहीं और जो किमोनो होते हैं वो भी अपने घाव को जल्दी अपने आप ही हील कर लेते हैं और मैंने तुम्हें जो गोली मारा था वो भी अब हील हो चुका है। कबाने चौंक कर बोलता है लेकिन अभी हम कहाँ पर है? इनुगामी बोलता है टोक्यो, हम अब टोक्यो में है। अब अगले पल इनुगामी कबाने को अपने ऑफिस में लेकर आता है। कबाने तो काफी ज्यादा हैरान था उसके ऑफिस को देखकर और फिर इनुगामी नहाने के लिए चला जाता है और बोलता है तुम इस कपड़े को पहन लो और इसको अपने घर जैसा ही समझो। और इसके बाद तो कबाने उस कपड़े को पहनकर बोलता है लगता है ये थोड़ा सा बड़ा लग रहा है। लेकिन तभी वहाँ पर उस कमरे में एक लड़का और एक लड़की एंटर करती है और वहाँ पर कबाने को खड़ा हुआ देखकर काफी ज्यादा शौक होते हैं और पूछते हैं कि आखिरकार तुम कौन हो। और इसी के साथ ही हमारा kemono jihen monster incident का एपिसोड वन खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आप लोग जितना ज्यादा लाइक करेंगे और जितना ज्यादा comment करेंगे इसका नेक्स्ट एपिसोड में उतना ही जल्दी अपलोड कर लूंगा। तो प्लीज दोस्तों ज्यादा से ज्यादा comment और लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।